प्राइप्र नमस्कार आपका सभखते यूटीब चनल आई टी आई केंपस इंटर्यू में केंपस प्लेश्मेंट नोटी भी केंपस आ रहे ज़ा रहे ज़ा रहे है टोटल वकेंश की बात करूं तो पाँच हजार से ज़्यादा बच्चों को लिए जाएगा और टाटा स्टिल कंपनी में फीमेल्स के लिए दस्वीं बारवी के स्टूडेंट्स को नोकरी मिल जाएगी कोई ओनलाइन भरती नहीं है ओफलाइन केंपस प्लेश्मेंट के माधियम से सेलेक्शन किया जाएगा ओल इंडिया के केंडियर्ट है वो यहां पर नोकरी के लिए जा सकते हैं इस कंपनी में आपको भरती ली जाएगी पहले दो साल के लिए लिया जाएगा और कंपनी रोल पे भी आपको रखा जा सकता है इस वीडियो के माधियम से चर्चा करेंगे बीना स्किप किए 2-3 मिंट का समय लेंगे सारी की सारी डिटेल बताएंगे पोस्ट नेम क्या रहेगी कौन कौन सी कंपनी क्या रिक्वारिमेंट है कौन सी क्वालिविकेशन रखी गई है कितनी सेलरी रहेगी एज लिमिट क्या रहेगी वरक लोकेशन काहां पे रहेगा साथी साथ में पोश्ट नेम आपकी क्या रहने वाली है तो वीडियो दो से तीन मिंट का समय लेंगे चलिए ओपीशेल नोटिविकेशन पढ़ते हैं चलते हैं उनकी ओपीशन जारी कर दिया गया टाटा स्टील कंपनी के लिए टेक्निकल ओपरेटर के लिए वकेंशिज है टाटा स्टील कंपनी में नोकरी करोगे तो आर सो बच्चों का सेलेक्शन किया जाना है जिसमें 500 वकेंशिज फीमेल्स के लिए और 300 वकेंशिज पूरुष केंडिडेट के लिए चार बड़ी कंपनियों का विशाल केंपस प्लेश्मेंट लगाया जार आया नोटी वी के सरहलीज कर दिया गया है काफी बच्चे उत्तर परदे से मुझे कमेंट करते हैं तो उनके लिए बहुती शांदार वकेंशिज आ चुकी है जेंडर की बात करेंगे टाटल सकते हो चलिए मैं आपको नोटीविकेशन पर लेकर जाओंगा तीन नंबर कंपनी की डिटेल अलग अलग आपको यहां पर दे रखिए आप डिटेल बड़े उसके इसाब से उस कंपनी के लिए इंटर्यू के लिए जा सकते हैं एक दिवीशी केंपस प्लेस्मेंट है चार कंपनी चार से पांच कंपनी है इसका ओपीशल नोटिविकेशन आईटी एई जोब 2021 कोई आवेदन सुलुक नहीं रखा गया है ओपीशल नोटिविकेशन आपको आईटी एई जोब 2021 पर मिलेगा जिला स्योजन करिया ले प्रियागराज सुल्तानपूर से कंपनी का द्व वकेंसिस की बात करते हैं तो इसके लिए वाकेंसिस रखी गई है वह आपको प्लस्मेंट रिक्वार्मेंट है इसके लाए कुलिंग है तो इसके लाए लह पत्रकों सब्सक्दार बेदन आपको आपको लिएचिस कंपनी की departments स्योंникиिन अ को चाली उख практически से व्यूदkeeping के लिन रखी है अब बात करते हैं दो नंबर कंपनी की तो यहां पर देख सकते हो टाटा स्टील टाटा एलेक्टिकल लिम्टेड कंपनी जिसमें टोटल वकेंसीज की बात करेंगे तो यहां पर एट हेंडर पोस्ट रखी गई है फाइफ हेंडर फीमेल के लिए और थ्री हेंडर जोब लोकेशन जोब बंगलोर में इसका प्लांड देखने को मिल जागा इंट्रिव सेलेक्शन आपका डारेक्ट जोइनिंग करवाई जाएगी जिसमें क्वालीविकेशन रखी गई है दसमी बारवी ग्रेजुएट स्टुडेंट्स के लिए फीमेल के लिए अगर टाटा स्टिल कंपनी में बॉइज के इंडेट के लिए पॉलो टेक्निकल वकेंसी रखी गई है बात करते हैं चार और पांस नंबर कंपनी की तो यहां पर देख सकते हो ई-कोमर्स इंटरप्राइज़ और फ्लिपकार्ड यह कंपनी आ रही है यह ओनलाइन शोपिंग के मादियम से आपको लिया जाएगा जिसमें आपको वेर आउस में जोब दी जाएगी जिसमें पेकिंग, पेकर, स्केनिंग, बार कोडिंग इस तरह का आपका वरक रहेगा यहां पे पंद्रा सो बच्चों का सेलेक्शन किया जाना है इसमें एज्यूकेशन रखा गया है, आठवी मात्र पास और बार्वी पास के स्टुडेंट्स को विरियंता दी जाएगी एक्स्पिरियंस की कोई जुरूरत नहीं है इसके लावा सेलरी की बात करते हैं तो चोईस हजार रुपे तक रहने वाली है पंद्रह हजार से चोईस हजार रुपे तक वेत्तन देखने को मिलेगा इस प्लांट आपको वेराउस अलग-अलग लोकेशन के इसाब से देखने को मिलेगा इंटर्व्यू डारेक्ट के अधार पे सिलेक्शन किया जाएगा यहां पर देख सेक्टर ट्रॉम्स बी पियो प्राइवेट लिम्टेड कंपनी आ रहे है चार नंबर कंपनी की बात करें तो यहां पर देख सेक्टर गया है जिसमें इंगली सिंदिका स्पोर्ट दिया गया है इसमें 12 पास बच्चों को लिया जाएगा experience की कोई जरूरत नहीं है salary की बात करते हैं तो 15,000 से 25,000 रुपे रहने वाला है बंगलोर में आपका plant देखने को मिल जाएगा अब ये 7 October को company आ रही है जिल्ला सुयोजर करया लिया प्रियागराज सुल्तानपूर में आप बाल कोड को scan करके इस placement में ज़्यादा से ज़्यादा युवा साती भाग ले सकते हैं किसी भी state के candidate नोकरी के लिए eligibility मिल जाएगी कोई fee साफ से नहीं ली जा रही है 100% real जानकार या आप तक पहुंचाई जाती है जोब के नाम पे कोई बच्चा पैसा देकर नोकरी नहीं लेगा विशेज करके ध्याँ रखें और जिन जिन बच्चों को YouTube चैनल के मादम से Facebook पेज के मादम से या उनकी official website से नोकरी मिल रही है वो एक बार comment section में comment कीजिए टाकि दूसरे बच्चों को भी motivation मिले तो चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिं जबाद वन देमात